Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, मुझे काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे और वो मुझसे एक ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर मैं एक नया यूट्यूबर हूँ, मैंने बड़ी मुश्किल से अपने यूट्यूब चैनल पे हंड्रेड डॉलर्स कंप्लीट किए हैं, मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है, अभी तक मैंने यूट्यूब से एक भी पेमेंट नहीं ली है, ये मेरी फ़र्स्ट पेमेंट है और मैंने गूगल एडसेंस में मेरे हंड्रेड डॉलर्स जो हैं वो कंप्लीट हो गए हैं और यूट्यूब ने मेरी इक्कीस तारीख को जो पेमेंट है वो रिलीज़ कर दी है गूगल एडसेंस से, मुझे उसका मेल भी आ गया है, लेकिन अभी तक मेरी जो पेमेंट है वो मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं हुई, अभी तक मुझे मेरे बैंक अकाउंट में पेमेंट नहीं मिली है, पैसा नहीं मिला है। तो, तो सर मेरा ये पैसा कहाँ गया, कौन खा गया इसे और ये पैसा मेरा कैसे मिलेगा, मेरी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ज़रूर बताएं, एक वीडियो बना के बताएं ताकि हम सब अच्छे से इस चीज़ को समझ पाएँ और इस प्रॉब्लम को दूर कर पाएँ। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपकी इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आया हूं और आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके भी गूगल एडसेंस में सौ डॉलर हो गए हैं, आपके भी यूट्यूब से पहली पेमेंट अभी तक नहीं आई है और ये आपकी फर्स्ट पेमेंट है और यूट्यूब ने आपकी गूगल एडसेंस से पेमेंट रिलीज़ कर दी है, आपको मेल मिल चुका है, इस तरीके का मेल आपको मिल चुका है, लेकिन आपकी जो पेमेंट है वो आपके बैंक अकाउंट में नहीं आई है। तो मैं इस वीडियो में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको बताऊंगा कि आपको अब क्या करना चाहिए, कैसे आपकी जो पैसे हैं आपके बैंक अकाउंट में आएंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है और अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूं कि YouTube जो है, जब आपके गूगल एडसेंस में सौ डॉलर हो जाते हैं तो YouTube हर महीने की 21 तारीख को आपकी जो पेमेंट है वो ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र कर देता है गूगल एडसेंस से आपके बैंक अकाउंट के अंदर। और यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों को दिक्कत आ रही है कि उनकी पेमेंट ट्रांसफ़र का मेल तो उन्हें मिल गया है कि उनकी गूगल एडसेंस से पेमेंट तो रिलीज़ हो गई है, लेकिन उनके बैंक अकाउंट में अभी तक नहीं आई है। तो मैं सबसे पहले आपको इसके रीज़न्स बताता हूँ। इसके दो मेन रीज़न होते हैं, दो मेन कारण होते हैं जिस वजह से आपकी जो पेमेंट है वो बैंक अकाउंट में नहीं आती। एक तो कारण हो सकता है कि आपने गूगल एडसेंस में जो बैंक अकाउंट ऐड किया है, जो स्विफ्ट कोड उसमें ऐड किया है आपने, वो आपने गलत डाल दिया है गलती से, तो आप एक बार उसको चेक कर लें, ठीक है। ऐसे केस में क्या होता है कि जब आपकी गूगल एडसेंस से पेमेंट निकल जाती है, पेमेंट रिलीज़ हो जाती है, तो वो प्रोसेसिंग में जाती है। प्रोसेसिंग में होने के 10 से 15 दिन उसमें लगते हैं और उसके बाद वो वापस आपके गूगल एडसेंस में आ जाती है। अगर आपने बैंक अकाउंट या फिर स्विफ्ट कोड अपना उसमें कुछ गलती की है तो आप अगर उसमें गलती की है तो उसे सुधार लें। और अगर आपने बैंक अकाउंट सही डाला है, जो दूसरा कारण है, बैंक अकाउंट भी आपने सही डाला है, स्विफ्ट कोड भी आपने सही डाला है, आपने सारी डिटेल्स सही डाली हैं, गूगल एडसेंस से आपकी पेमेंट रिलीज़ हो गई है, आपको मेल भी आ गया है, लेकिन अभी तक आपकी जो बैंक अकाउंट में पेमेंट नहीं आई है, तो इसका रीज़न अब आपको क्या करना है, तो अब आपको सबसे पहले अपने बैंक के, पहले तो आपको तीन से चार दिन, पाँच दिन, दस दिन तक वेट करना है। अगर फिर भी आपके बैंक में नहीं आती है तो आपको अपने बैंक के कस्टमर केयर से बात करनी है, जो आपके बैंक में आप फ़ोन करके बात कर सकते हैं कि मेरी, मैं एक यूट्यूबर हूँ, मेरा इस नंबर से आप अपना अकाउंट बता सकते हैं कि मेरा इस नाम से यहाँ पे अकाउंट है और मेरी यूट्यूब से इतनी पेमेंट आने वाली थी लेकिन अभी तक नहीं आई है, आप प्लीज़ चेक करके देखें कि मेरे अकाउंट में ये पेमेंट कब तक आएगी। तो वो आपको चेक करके बताएंगे। अगर फिर भी वो मना करते हैं कि आपकी कोई पेमेंट नहीं आई है तो आपको क्या करना है, अपनी बैंक, जो आपका बैंक है उस बैंक में आपको जाना होगा और वहाँ पे आपको बैंक मैनेजर से मिलना होगा और बैंक मैनेजर से मिलके आपको ये बताना होगा कि मैं एक यूट्यूबर हूँ, मैं यूट्यूब पर काम करता हूँ, मेरी यूट्यूब से पेमेंट आने वाली थी, आप प्लीज़ मेरे बैंक जो अकाउंट है मेरा उसे चेक करके प्लीज़ मुझे बताएं। तो वो आपके बैंक अकाउंट को चेक करेगा। अगर वो फिर भी यही कहता है कि अभी तक आपकी कोई पेमेंट नहीं आई है तो आप उसे और बता सकते हैं कि आप अपनी स्विफ्ट कोड वाली ब्रांच में चेक करें एक बार, हो सकता है ये आपकी ब्रांच के हेड में ये मेरा पैसा पड़ा हो। ये सब आपको सरकारी बैंक ऐड करने पे दिक्कत आती है। सरकारी बैंक में जाके आपको इस तरीके से समझाना पड़ता है। प्राइवेट बैंक में उनको ये सब पता होता है, इसलिए ऑटोमेटिक आपकी जो पेमेंट है वो आपके बैंक में आ जाती है। सरकारी बैंक में आपको इस तरीके से जाके समझाना पड़ता है अगर आपने सरकारी बैंक ऐड किया हुआ है तो। अगर वो फिर भी मना करता है कि अभी भी मेरे पैसे नहीं आए हैं तो आप उसे ऐसे बोल सकते हैं कि आप स्विफ्ट कोड वाले ब्रांच में चेक करें एक बार, आपकी ब्रांच के हेड में चेक करें, तो वो आपसे कोई प्रूफ मांगता है तो आपको ये प्रूफ जो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, तो ये प्रूफ आपको उसे दिखा देना है। ये प्रूफ आपको गूगल एडसेंस में मिलेगा, जहाँ पे आपने अपनी पेमेंट रिलीज़ का जो आपका जो आप ट्रांजेक्शन में जाके वहाँ पे जब चेक करेंगे तो वहाँ पे आपको इसकी रिसिप्ट ये वाली मिल जाएगी। आपको आपको ये क्लिक करके आप देख सकते हैं, ठीक है, आपको ये रिसिप्ट मिल जाएगी वहाँ पे। तो वहाँ पे जैसे ही आप ये रिसिप्ट उसे दिखाएंगे तो ये एक तरह से रेफरेंस हो जाता है, तो वो इससे आपके अकाउंट को चेक कर सकता है अपनी बैंक में। अगर वो फिर भी मना करता है कि नहीं आपका पैसा नहीं है, तो आप उससे कहें कि मुझे लिख के दे दे, मैं ऊपर बात करूंगा, फिर देखता हूं मैं क्या करता हूं। मोस्टली केसेस में वो आपको दे देते हैं, ठीक है। वैसे तो आपको वो टालते हैं काफ़ी, लेकिन फिर भी आप अगर रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप उसे सही से चेक करने के लिए बोलेंगे तो कहीं ऐसे भी होते हैं जो आपको दे देते हैं। क्योंकि आपका जो पैसा होता है वो या तो स्विफ्ट कोड की ब्रांच में पड़ा होता है या ब्रांच के हेड में पड़ा होता है और आपका पैसा कहीं नहीं जाता, वो वहीं होता है। तो ये आपको इतना काम करना होगा अपनी पेमेंट को लेने के लिए और आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो हंड्रेड परसेंट सोल्व हो जाएगी। और आप एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि अपना जो बैंक ऐड करें, आप प्राइवेट बैंक को ऐड करें उसमें, तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। ऑटोमेटिक आपके एक दो दिन में पैसे मेल आने के बाद आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे और आपको ज़्यादा कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी और आपको अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन क्वेरी बच गई है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.